वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि 498 trial में हो रही है इस वजह से जेल। आइए जानते हैं ऐसी कौन सी वजह है। एफआईआर जब आपकी पत्नी आपके ऊपर दर्ज करवाती है 498A के तहत, तो इसके साथ और अन्य धाराएं भी लगी होती हैं, जो कि IPC की सेक्शन 323, 504, 506, 377, 307 IPC में होती है। कुछ मामलों में 354 भी लगी होती है और कुछ मामलों में 376 भी होती है। इसमें परिवार के ही किसी सदस्य का नाम होता है और कई बार कुछ मामलों में डीवी एक्ट भी लगा होता है। मान लीजिए एफआईआर दर्ज हो गई और वो मजबूत तरीके से दर्ज की गई है, मतलब कि क्वैश नहीं की जा सकती। इसमें एक बात तो कंफर्म हो गई कि अब हमें trial ही फेस करना है। trial में बहुत से लोग धोखा खा जाते हैं क्योंकि trial में पहली स्टेज अपीयरेंस की होती है। अब कोर्ट में जाकर सबसे पहले आपको आपकी बेल करवानी होती है। आपको सबसे पहले कोर्ट से समन इशू होते हैं। अगर आप समन पर कोर्ट में अपेयर नहीं होते तो आपको बीडब्ल्यू यानी कि बेलेबल वारंट इशू होते हैं। अगर आप बेलेबल वारंट इशू होने के बाद भी कोर्ट में अपेयर नहीं होते तो कोर्ट की तरफ से एनबीडब्ल्यू यानी कि नॉन बेलेबल वारंट इशू होते हैं। ऐसे में फिर police आपके घर में आती है और वो आपको फिर कोर्ट में पेश करती है। उससे बेहतर है कि हम खुद ही कोर्ट चले जाएं। लेकिन प्रैक्टिकली बात ये भी है कि व्यक्ति की chargesheet फाइल होती है और वो वेट करता है कि उसको कोर्ट से समन आएगा। एक केस में ऐसा देखा गया कि एक दिन police घर में आती है और व्यक्ति को सीधे अरेस्ट कर लेती है। तो ऐसे में व्यक्ति कहता है कि मुझे तो समन और वारंट इशू ही नहीं हुए, तो police उसे अरेस्ट कर लेती है। ये काम ऑपोजिट पार्टी नॉन ऑफिशियल तरीके से करवा देती है कोर्ट के स्टाफ के साथ मिलकर। रिकॉर्ड पर तो दिखा दिया जाता है कि समन चला गया है और व्यक्ति को मिल भी गया है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता। व्यक्ति को इसकी जानकारी ही नहीं होती, लेकिन फिर भी police अरेस्ट कर लेती है। जैसे ही आपको पता चलता है कि कोर्ट में आपकी chargesheet आ गई है तो आप अपने वकील साहब के माध्यम से बेल करवाएं। उसके बाद केस का trial शुरू होता है। उसके बाद गवाही की बात आती है। जब भी आपके केस में गवाही की बात आए तो जब गवाही कोर्ट में आते हैं तो गवाही को अपने पक्ष में एक या दो पॉइंट आप ज़रूर बुलवाएं, क्योंकि जिससे आर्ग्यूमेंट के समय आपके वकील को आसानी होगी और केस में ऑर्डर के समय रिलीफ आपको मिल जाएगा। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.